हेलो बच्चों, कैसे आप सभी? होप करती हूँ कि सभी बहुत अच्छे होंगे। मैं आप लोग के लिए इस वीडियो में लेकर आई हूँ raudra ras ki paribhasha udaharan सहित, और आपको समझाऊँगी कि एक्चुअल में raudra ras जो होता है वो होता क्या है और आपको एग्जाम में आए तो आपको लिखना किस तरीके से है। तो आपको पूछ सकता है कि raudra ras किसे कहते हैं या फिर raudra ras क्या होता है और उसका उदाहरण सहित व्याख्या कीजिए या फिर उदाहरण दीजिए। इस टाइप से हो सकता है कि आपसे क्वेश्चन पूछे। तो सबसे पहले हम परिभाषा इसकी देख लेते हैं कि जब किसी के अपमानजनक व्यवहार के कारण या अत्याचार के कारण हृदय में क्रोध का भाव उत्पन्न हो जाता है तो वह raudra ras होता है। तो raudra ras क्या है? क्रोध का भाव। मतलब एक तरीके से आप बस इतना ही याद रखिए कि क्रोध का भाव ही raudra ras है। मतलब जब हमें गुस्सा आता है तो उसी को जो अंदर हमारे भावना एक उत्पन्न होती है उसी को क्या कहते हैं? raudra ras कहते हैं। मतलब जब एकदम गुस्सा, बहुत तेज गुस्सा आ रहा हो तो वो raudra ras कहलाता है कि। तो इसीलिए आप इसको अपने मन से भी लिख सकते हैं कि जब किसी के अपमानजनक व्यवहार के कारण हमें गुस्सा आ रहा हो या कुछ भी इस टाइप का, तो या फिर अत्याचार के कारण हृदय में क्रोध की भावना उत्पन्न हो जाती है, ठीक है, गुस्सा आ जाता है या फिर क्रोध की भावना उत्पन्न हो जाती है, तो ये क्या कहलाता है? तो वो वहाँ पे क्या होता है? raudra ras होता है। इसका क्या उदाहरण होगा? खून उसका उबल रहा था, मनुष्य से दैत्य में बदल रहा था। मतलब जब गुस्सा आ रहा आता है तो बोलते हैं ना खून खौल रहा है, तो उसका खून उबल रहा था और वो क्या हो रहा था? मनुष्य से दैत्य में बदल रहा था। तो मनुष्य जो है वो गुस्से को शांत रखता है, मतलब अपने दिमाग को शांत रखता है, वो गुस्सा नहीं करता है। और जो दैत्य होता है वो ऑलवेज गुस्सा ही गुस्सा करता रहता है। तो इसीलिए लिखा है कि मनुष्य से दैत्य में बदल रहा था। तो इस तरीके से हमारा raudra ras का परिभाषा और उदाहरण यही है। तो अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो, हेल्पफुल लगी हो, तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.